हे welcome back दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप अपने लिए एक free blog कैसे बना सकते हैं, वो भी दोस्तों अगले 10 से 15 मिनट में। देखिए दोस्तों, अगर आप भी blogging करना चाहते हैं और blogging सीख के blogging से पैसे कमाना चाहते हैं या करियर या फ्यूचर बनाना चाहते हैं, तो मैं आपको सबसे पहले रिकमेंड करूंगा कि आप free blogging से शुरू करो ताकि आपको नॉलेज और एक्सपीरियंस आ जाए और उसके बाद आप blogging करके blogging से पैसा कमा सको। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक free blog बनाना सिखाऊंगा तीन स्टेप्स में। सबसे पहले स्टेप में दोस्तों मैं आपको ये बताऊंगा कि आप blogger डॉट कॉम के ऊपर अपना एक free blog कैसे सेटअप कर सकते हैं अगले 10 से 15 मिनट में। दूसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि जो भी उसकी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं वो आप कैसे कंप्लीट करेंगे। और तीसरे स्टेप में दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगला अगर आप blogger डॉट कॉम पे अपना blog बना रहे हैं तो वहां पे blog कैसे लिख सकते हैं, उसके कौन-कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं ताकि आप इन फ्यूचर blog लिख सकें वहां पे एंड आप नॉलेज और एक्सपीरियंस ले सकें। उसके बाद आप प्रोफेशनल blogging करके blogging से पैसे कमा सकें। तो अगर आप भी दोस्तों free blogging सीखना चाहते हैं, free blog बना के blogging करके शुरू करके blogging से पैसे कमाने के बारे में सोच रहे हैं और आप सारी जानकारी लेना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं free blogging को, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। पहली बार अगर आप चैनल पे आए, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से, इसी प्रकार के और वीडियोस लगातार देखना चाहते हो एंड आप बहुत सारी चीजें free में सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस करना। चलिए दोस्तों अब हम शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। तो देखिए दोस्तों, अगर आप एक free blog बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा दोस्तों गूगल पे एंड यहां पे आपको टाइप करना दोस्तों free blog और सिंपली दोस्तों आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पर क्लिक करेंगे, यहां पे देखिए दोस्तों आपके सामने आ चुका है लिंक blogger डॉट कॉम का। blogger डॉट कॉम मैं आपको बता दूं दोस्तों गूगल का एक प्लेटफॉर्म है और यहां पे अगर आप कोई भी blog बनाते हैं तो वो free ऑफ कॉस्ट बनता है, कोई भी आपको चार्ज नहीं देना पड़ता, ठीक है। तो ये नॉलेज और एक्सपीरियंस के लिए बढ़िया है। वैसे अगर आप चाहो तो वर्डप्रेस डॉट कॉम पे भी free blog बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बट अगर आप मुझे बोलोगे तो मैं नेक्स्ट वीडियोस के ऊपर बना दूंगा आपके लिए, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको करना है क्या, blogger डॉट कॉम के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ये वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी इस तरीके से। देखिए यहाँ पे आ रहा है दोस्तों publish your passion your way, create unique and beautiful blog easily, create your blog, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रहा है। कोई आपको वैसे पैसा वैसा नहीं देना पड़ता है इसमें, ठीक है। तो आप कैसे बनेगा blog वो सीख लेते हैं। क्रिएट your blog यहाँ पे क्लिक करना आपको एंड जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे ये ऑटोमेटिकली आपको रिडायरेक्ट करेगा चूज एन अकाउंट पे। तो अगर आपके पास कोई भी ईमेल अकाउंट है जिससे आपने ऑलरेडी blog नहीं बना रखा तो वो आपको चूज करना है। एंड उसके बाद जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए ये आपका जो है पासवर्ड एक्सेस करने के लिए बोल रहा है, तो आपको यहाँ पे पासवर्ड एंटर करना है और दोबारा से नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करोगे आपका पासवर्ड जैसे ही सही होता है तो ये ऑटोमेटिकली आपको रिडायरेक्ट करेगा। एंड यहाँ पे ये वाली जो मेल है वैसे मैंने ऐसे ही बनाई थी तो इसको इसके अंदर मैं कुछ भी बाकी डिटेल नहीं डालूंगा, मैं इसको not now पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे अब यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो blogger डॉट कॉम का अकाउंट है वो बन जाएगा। तो इस तरीके से आपको blogger डॉट कॉम का अकाउंट बनाना है सबसे पहले, और अब यहाँ पे आपको free blog बनाना है।
तो अब देखिए free blog कैसे बनते बनेगा, इसको हम क्रॉस कर देते हैं और यहाँ पे आ रहा है choose a name for your blog. तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको डालना पड़ता है आपके blog का टाइटल, जो आपके blog का नेम होता है एक तरीके से आप ये समझ लो। अब मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर आप यहाँ पे लाइक blog का नेम डाल रहे हैं या फिर blog बना रहे हैं, तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा हमेशा यहाँ पे कि आपका जो नीश है, जिस कैटेगरी में आप वर्क कर रहे हो या जिसका एजुकेशन आपके पास, नॉलेज है आपके पास, तो उसी से रिलेटेड आप यहाँ पे blog बनाओ। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे अगर आप blog बना रहे हैं तो सबसे पहले लाइक मेरा नाम Rahul Ke Videos, हमारा ये चैनल है तो उसके नाम से मैं बना लेता हूँ, राइट, Rahul Ke Videos, ठीक है। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम क्लिक करेंगे नेक्स्ट बटन पे एंड यहाँ पे एड्रेस हमसे पूछ रहा है तो सेम एड्रेस हम डालेंगे Rahul Ke Videos. इसके बीच में आप स्पेस नहीं दीजिएगा, ठीक है, वीडियोस, Rahul Ke Videos इस तरीके से हम डालेंगे। आ sorry the the blog address is not available, तो ये वाला एड्रेस किसी ने ले लिया है, तो हम क्या करते हैं, आ, इसके आगे कुछ लगाते हैं, जीरो वन जैसे हमने लगा दिया, तो ये वाला जो है हमें मिल रहा है, ठीक है। हम ये ये वाला ले लेंगे because हमारा ये कोई प्रोफेशनल नहीं है तो हम तो ऐसे ही ले रहे हैं, आपको थोड़ा ध्यान से लेना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे आ रहा है डिस्प्ले नेम, तो डिस्प्ले नेम हमारा हो गया Rahul Ke Videos, ठीक है, ये हो गया Rahul Ke Videos, राइट। एंड उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको फिनिश बटन पे क्लिक करना है। जैसे फिनिश बटन पे क्लिक करोगे हमारी जो आ, हमारा जो blog है blog blogger डॉट कॉम के ऊपर वो बन के रेडी हो जाएगा। एंड सिंपली दोस्तों हमें कितना मिनट लगा, लगभग अप्रॉक्स चार से पाँच मिनट। पाँच मिनट में आपका एक free blog बन गया, कोई पैसा नहीं देना आपको। एंड अकॉर्डिंग टू मी ये बेस्ट ऑप्शन है नॉलेज और एक्सपीरियंस के लिए। blogging अगर आपको रियल में करनी है, पैसा कमाना है, तो मैं यही रिकमेंड करूंगा पहले यहाँ पे आके blogging करो। ट्रैफिक अगर यहाँ पे जनरेट कर सकते हो आप तो फिर प्रोफेशनल blogging पे शुरू कर लो, राइट। अब देखिए दोस्तों पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है, blog हमने बनाना सीख लिया। अब हम दूसरे स्टेप पे चलते हैं, उसमें हम सेटिंग्स वगैरह को कवर करेंगे। तीसरे स्टेप में हम बात करेंगे blog कैसे लिखना होता है, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस कौन कौन से यूज़ करने पड़ते हैं आपको, राइट। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें इसके मेन्यू के बारे में, तो यहाँ पे न्यू पोस्ट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, जहाँ से आप एक नया पोस्ट क्रिएट कर सकते हो या नया blog बना सकते हो। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पोस्ट ऑप्शन दिख रहा है, जिस पे क्लिक करोगे तो आपके सारे पोस्ट यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। यहाँ पे आपका एनालिटिक्स का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आप एनालिटिक्स या फिर आपके कितने फॉलोअर्स हैं, पोस्ट कितने हैं, कमेंट कितने हैं, एंड वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डेटा दिखने लग जाएगी। इसको डेट के अकॉर्डिंग भी आप फिल्टर कर सकते हो, राइट। कमेंट का ऑप्शन आपको दिख रहा है, जिसमें आप ये पता कर सकते हो कि कितने लोगों ने आपके ब्लॉग्स पे कमेंट किया है। यहाँ पे आपको अर्निंग का ऑप्शन दिख रहा है।
जिसमें यह है कि आप एडसेंस से अगर आपके पास ट्रैफिक जनरेट हो रहा है इस blog पे तो आप एडसेंस से अपने इस blog को कनेक्ट कर सकते हो एंड आप पैसे भी कमा सकते हो इस, राइट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको पेजेस का ऑप्शन दिख रहे हैं, जो भी पेजेस आपने बनाए होंगे वो सारे पेजेस यहाँ पे देखेंगे। आपके blog का लेआउट कैसा रहेगा वो लेआउट यहाँ पे आपको दिखता है, बट मैं आपको ये बोलूँगा इसमें कुछ चेंजेस मत करना प्लीज़। उसके बाद दोस्तों आपके पास ऑप्शन आता है यहाँ पे थीम्स का, तो यहाँ पे जो भी आपको थीम यूज़ करनी है, जिस आ, मतलब थीम का मतलब ये होता है कि आपका blog कैसा दिखना चाहिए, तो वो यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। कोई भी अगर आपको थीम यूज़ करनी है तो देखिए कर सकते हैं अपने अनुसार। एंड ये सारी थीम लगभग लगभग आपको free ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है, कोई आपसे चार्ज नहीं लगेगा यहाँ पे, राइट। उसके बाद आता है लास्ट ऑप्शन सेटिंग्स का। तो यहाँ पे कौन कौन सी सेटिंग्स हैं वो हम देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले आता है बेसिक। बेसिक में देखिए आपको टाइटल्स वगैरह डालने होते हैं, तो आपका टाइटल यानी कि आपका नेम हो गया एक तरीके से। उसके बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन, तो आपके blog का थोड़ा बहुत डिस्क्रिप्शन यहाँ पे लिख दीजिएगा कि किस बारे में आप यहाँ पे blog बना रहे हैं, किस क्या चीज़ लिखेंगे इन फ्यूचर। blog का लैंग्वेज कौन सा रहेगा, हिंदी इंग्लिश जो भी आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं यहाँ पे, राइट। अडल्ट कंटेंट हम यहाँ पे डाल नहीं रहे हैं, गूगल एनालिटिक्स का आईडी यहाँ पे आप ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे प्राइवेसी में विजिबल टू सर्च इंजन, इसको आप ऑन रखिएगा ताकि आपका जो blog है वो गूगल जैसे सर्च इंजन में दिखने लग जाए। ये आपका blog एड्रेस हो गया, अगर आप चाहो तो कस्टम डोमेन नेम भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो आप, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ऑप्शन आता है आपका यहाँ पे एच टी टी पी एस का, तो आप इसको ऑन रखिएगा। परमिशंस का ऑप्शन आ रहा है, परमिशंस में दोस्तों अगर आप चाहो तो किसी को परमिशन दे सकते हो। यहाँ पे रीडर एक्सेस में आपको पब्लिक रखना है, राइट। उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, पोस्ट के अंदर अगर आप चाहो कि आपका जो मेन पेज है उसमें कितने पोस्ट दिखने चाहिए तो यहाँ पे सेवन पोस्ट हो रखा है। अगर आप चाहो तो इसको चेंज भी कर सकते हो कि आपको कितने पोस्ट दिखाने हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इमेज स्लाइड बॉक्स इसको ओपन कर लीजिएगा, ले, लेजी लोड को भी आप ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। आ, इसके अलावा अगर आप चाहो तो कुछ और चीज़ें ऑन कर सकते हो, मैं इसको नहीं करूँगा। कमेंट में अगर आप चाहो तो इसकी कमेंट्स की सेटिंग भी चेंज कर सकते हो कि किसको दिखना चाहिए किसको नहीं दिखना चाहिए, राइट। ईमेल का ऑप्शन भी आपको दिख रहा है, तो ईमेल ऑप्शंस में अगर आप चाहो तो ईमेल ऑप्शंस में आप अपने ईमेल्स वगैरह ऐड कर सकते हो, पोस्ट नोटिफिकेशंस वगैरह जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, ठीक है। Pending invitation for not post notifications वगैरह, तो जो भी आपको चेंजेस करने हैं वो आप कर सकते हो, मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा वैसे। एंड यहाँ पे फॉर्मेटिंग में टाइम जोन आपको चूज़ करना है, तो टाइम जोन हमारा है इंडिया का 5:30, तो इंडिया में अगर आप हो और इंडिया से अगर आप बना रहे हो तो 5:30 आपको यहाँ पे चूज़ करना है, तो लाइक लगभग ये हो गया आपका कोलकाता, ठीक है, five thirty standard time zone Kolkata, ठीक है। सेव कर दिया मैंने इसको। तो इस तरीके से आपको टाइम जोन चेंज करना है। अगर आप चाहो कि डेट फॉर्मेट चेंज करना तो कर सकते हो। बाकी नीचे स्क्रॉल डाउन करिएगा, इनेबल सर्च डिस्क्रिप्शन आप इसको ऑन कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे एरर एंड रीडायरेक्शन में कस्टम 404 रखना है आपको, रहने दीजिए इसको सेम टू सेम।
इसके अलावा क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग में आपको देखिए enable custom robot dot T X T, इसको आप चाहे तो ऑन कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे enable custom robot header tags, अगर आप चाहो तो इसको भी ऑन कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, मोनेटाइजेशन में add dot T X T file, आप इसको मंथ ऑन करिएगा because अभी हमारा ऐड टी एक्स टी लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा मोनेटाइजेशन ऑन हुआ नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास और भी ऑप्शन आते हैं जिनको अगर आप चाहो तो देख सकते हो। रिमूव ब्लॉक का ऑप्शन भी है, अगर आप चाहो तो आप इस ब्लॉक को हटा सकते हो यहाँ पे। एंड इसके अलावा देखिए और कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हमारे पास है नहीं, तो सारी सेटिंग्स लगभग आपकी क्लियर हो चुकी है, राइट। तो इस तरीके से आपका blog बन जाता है पूरा प्रॉपर तरीके से। एंड uh, ये वाला जो blog है वो आप देख सकते हो, यहाँ पे व्यू ब्लॉग्स पे क्लिक करिए एंड जैसे दोस्तों व्यू blog पे क्लिक करोगे, ये देखिए ये आपका blog बन गया है। अगर आपको लग रहा है कि ये तो बिल्कुल बेकार सा लग रहा है तो मैं आपको ये बोलूँगा भैया आपने लिखा ही कहाँ है इसमें, कुछ लिखोगे तभी तो अच्छा लगेगा ना, तो लिखो उसके बाद अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखना कैसे है उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी और थोड़े टिप्स आपको देता हूँ ताकि आप उसका यूज़ कर सको। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको न्यू पोस्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप दोस्तों न्यू पोस्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पे blog बनाने का या लिखने का जो ऑप्शन है वो आपके पास आ जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आता है आपका टाइटल। टाइटल में देखिए आपको डालना पड़ता है जिस बारे में आप अपना blog लिख रहे हो, जो भी कंटेंट है आपका, राइट, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम लिख रहे हैं डिजिटल मार्केटिंग के बारे में, तो हम यहाँ पे डालेंगे what is digital marketing, ठीक है। तो ये क्या हो गया, यह हो गया आपका कीवर्ड, ठीक है। अब यहाँ पे चाहो तो दोस्तों आप और एक कीवर्ड ऐड कर सकते हो या फिर कुछ भी आप यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। फुल गाइड 2025 यहाँ पे इस तरीके से लिख सकते हो, what is digital marketing full guide 2025। तो व्हाट इज़ डिजिटल मार्केटिंग हमारा कीवर्ड है और ये हमने कुछ और एक्स्ट्रा जो है ऐड कर दिया जिससे लोग समझ जाए कि डिजिटल मार्केटिंग के बारे में पूरी जानकारी इस blog के अंदर में मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप blog लिख सकते हो, टाइटल लिख सकते हो सबसे पहले। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, ये आपका कंटेंट है। तो कंटेंट में दोस्तों मैं आपको कुछ चीज़ें देता हूँ, देखिए मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको ऑन पेज एसईओ के जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है ना वो फॉलो करने हैं। यहाँ पे on page SEO rules and regulations में क्या क्या होते हैं, लाइक आपको इस आ, आ, जो कंटेंट लिखोगे उसमें आपको इमेजेस यूज़ करनी है, एल्टेक्स यूज़ करने हैं, आउटबाउंड लिंक्स यूज़ करनी है, इनबाउंड लिंक्स यूज़ करनी है, ठीक है। ये कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जिनको आपको फॉलो करना है। और उसके अलावा जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं ऑन पेज एसईओ के, वो गूगल से आप पढ़ने की कोशिश करिएगा। हमारा एक चैनल है, अदर चैनल डिजिटल मार्केटिंग गुरुजी के नाम से, वहाँ पे हमने ऑन पेज एसईओ करना सिखा रखा है, तो आप चाहो तो उस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। एंड अगर आप मुझे बोलोगे कि आप हमें blog लिखना भी बताओ, ऑन पेज एसईओ करना भी सिखाओ, तो मैं आपको वो भी बनाना सिखा दूंगा, ठीक है। तो blog लिखते कैसे हैं उसके बारे में मैंने आपको बताया है। एंड यहाँ पे जैसे मान लो अगर आप लिख रहे हो तो जैसे इस तरीके से लिखना है, राइट, मैं आपको थोड़ा सा बता ही देता हूँ। जैसे मान लो यहाँ पे आपको हेडलाइन, जिसको बोलते हैं हेडलाइन फर्स्ट, इसको बोल्ड करेंगे एंड यहाँ पे इसको हेडलाइन रखेंगे एंड इसको हम सेंटर में डाल देंगे, ठीक है। व्हाट इज़ डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है। अब यहाँ पे लगाएंगे हम लोग इमेज, ठीक है। तो यहाँ पे जाते हैं इमेज पे एंड यहाँ पे अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर एंड यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक डिजिटल मार्केटिंग का फोटो लगाएंगे। तो ब्राउज पे क्लिक करेंगे, ठीक है, एंड यहाँ पे डाउनलोड्स पे क्लिक करेंगे एंड कोई भी एक यहाँ पे हम लोग फ़ोटो लगाएंगे डिजिटल मार्केटिंग का, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कोई भी एक इमेज यहाँ पे लगा के दिखा देता हूँ अभी तो आपको, ठीक है। जैसे मैं मान लो ये वाला कोई इमेज है, ठीक है, तो ये वाला इमेज मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, ठीक है, इसको अपलोड कर दिया मैंने। और अपलोड करने के बाद दोस्तों जैसे मान लो ये वाला डिजिटल मार्केटिंग का इमेज है कोई, तो ये डिजिटल मार्केटिंग का इमेज इस तरीके से मैंने लगा दिया, राइट। तो इस तरीके से इमेज लगानी है आपको। इमेज भी एक एसईओ का रूल्स एंड रेगुलेशन होता है। उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको स्टार्ट करना है आगे से, ठीक है, व्हाट इज़ डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है, यहाँ से आप स्टार्ट करोगे टेक्स्ट लिखना और आप एल टेक्स्ट वगैरह यूज़ करो यहाँ पे इमेज के पीछे। एंड कीवर्ड डेंसिटी का भी थोड़ा ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका कीवर्ड है इसकी डेंसिटी आपके कंटेंट में आनी चाहिए। जैसे मान लो अगर आप 1000 लेटर्स का लिख रहे हो यहाँ पे blog, तो आपको कम से कम वन टाइम डेंसिटी यूज़ करनी पड़ेगी, कीवर्ड डेंसिटी, वो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। कीवर्ड डेंसिटी वगैरह क्या होती है वो आप गूगल से सर्च कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। बाकी अगर आप मुझे बोलोगे कमेंट में तो मैं आपके लिए एक अलग से blog देखूँ, वीडियो बनाऊंगा जिसमें blog लिखना आपको सिखा दूंगा इसी blog के अंदर, ठीक है। वो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपके लिए बना दूंगा। इस वीडियो में अगर मैं बनाऊंगा लिखूंगा तो बहुत सा लंबा वीडियो हो जाएगा, लगभग 60-70 मिनट का, तो वो लोग देखते नहीं है, इस वजह से मैं इसमें इतना ही कवर करने वाला हूँ। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हमने सीखा कि blog हम कैसे बनाते हैं एंड सेटिंग्स कैसे करनी है free blog की एंड blog लिखना कैसे है, राइट। तो आई थिंक आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। आ, हो सकता है किसी की हेल्प हो जाए इस वीडियो से। एंड इसी प्रकार के और वीडियोस अगर आप लगातार देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को भी जरूर प्रेस कर देना। वैसे ये वाला blog अगर आपको पब्लिश करना है तो इसको देखिए इस तरीके से पब्लिश कर सकते हो कन्फर्म बटन पे, तो ये पब्लिश हो जाएगा आपका, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज की इस वीडियो को पूरा देखने के लिए मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों का मेरे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।